नमस्कार, मैं सतीश कुमार और आप देख रहे हैं Rewari Hulchul। और आज हम खड़े हैं लुहाना गांव में। यहां एक मर्डर हुआ है, एक बॉडी को जलाकर यहां डाला गया है। और आपको बता दें कि खबर मिली थी हमें सुबह सात बजे कुछ लोगों ने, गांव के ही लोगों ने डैड बॉडी को जले हुए मृत अवस्था में पाया गया। उसके बाद गांव वालों ने सरपंच को इस मामले से अवगत कराया। सरपंच साहब से बात हुई, उन्होंने बताया कि जैसे ही मामले के बारे में उन्हें खबर लगी वो खुद मौके पर पहुंचे पांच सात लोगों के साथ और उसके बाद उन्होंने एक सौ बारह पुलिस के पास फ़ोन किया। पुलिस प्रशासन एक सौ बारह गाड़ी तुरंत ही मौके पर पहुंच गई थी। उसके बाद खोल थाना पुलिस एसएचओ साहब भी मौके पर पहुंच गए। उसके बाद एसएचओ साहब तो उन्होंने ऊपर अधिकारियों को सूचना दी। मौके पर डीएसपी पवन कुमार जी भी पहुंचे और उसके बाद एसपी साहब भी स्वयं मौके पर आकर पूरे वाकये की छानबीन करते हुए और मामले को संज्ञान में लेते हुए पुलिस प्रशासन अपनी कार्रवाई में जुटा। इन्फोरेंसिक टीम भी आप देख रहे हैं किस तरह से कार्य में लगी हुई है। जानकारी के लिए बता दें कि ये आज सुबह यहाँ गांव लुहाना में मोड़, जो निमोट की तरफ कच्चा रास्ता जाता है, जो पहाड़ी और पूरी बनी जंगल टाइप का एरिया है, वहाँ एक कच्चे रास्ते पर रात को किन्हीं व्यक्तियों द्वारा, हत्यारों द्वारा एक व्यक्ति को यहाँ जलाकर मारा गया है और बॉडी को यहाँ डाला गया है। फोरेंसिक टीम आपके सामने यहाँ देखिए किस तरह से लगी हुई है। सामने डीएसपी पवन कुमार जी भी पूरे मामले की छानबीन और बारीकी से हर चीज़ को हर एंगल से देख रहे हैं और फोरेंसिक टीम अधिकारी डॉक्टर साहब भी लगे हुए हैं और एक एक चीज़ की यहाँ छानबीन की जा रही है कि कुछ ना कुछ क्लू मिले और आरोपियों को पकड़ा जाए। आरोपियों तक पहुंचने के लिए भरसक प्रयास यहाँ पुलिस प्रशासन, फोरेंसिक टीम और ग्रामीणों का सहयोग भी आप देखें यहाँ पे बना हुआ है, क्योंकि सुबह जब ग्रामीणों ने देखा तो सरपंच को सूचना दी, उसके बाद पुलिस प्रशासन को भी सूचना दी। उसके बाद कुछ ग्रामीणों का यहाँ कहना है, चर्चा में बातें आई हैं, ये एसएचओ साहब भी यहाँ लगे हुए हैं अपनी कार्रवाई में और पूरा पुलिस प्रशासन एकजुट होकर इस मामले को जल्दी से जल्दी सुलझाने में लगा हुआ है, क्योंकि एक हैरतअंगेज ये काम जो हमारे क्षेत्र में हुआ है, इस तरह से किसी बॉडी को जलाकर यहाँ डालना एक बहुत ही आश्चर्यचकित बात है। पूरा ही माहौल बहुत ही खौफ में चल रहा है, लोगों को यहाँ काफ़ी आपत्तियाँ हो रही हैं। पूरे क्षेत्र में ही अफरा तफरी सी मची हुई है। जैसे ही लोगों को खबर लगी, लोगों का यहाँ तांता लगने लगा, काफ़ी लोग यहाँ इकट्ठे हो गए आसपास के गांव के, क्योंकि लुहाना गांव के चारों तरफ निमोठ गांव, जैनाबाद गांव, इधर धवाना गांव, इधर जैनाबाद और खालेटा, बुडोली, इन सभी गांवों के बीच में है। और लोकल क्षेत्र के जितने भी लोग हैं, जिन जिनको खबर लगती गई, इस हैरतअंगेज सीन को यहाँ देखने के लिए लोग पहुँच रहे हैं। और जितनी लोगों से हेल्प हो उसके प्रशासन की जो भी लोगों को जानकारी थी वो बता रहे हैं। यहाँ कुछ लोगों द्वारा बताया गया है कि करीब रात को एक बजे कुछ लोग यहाँ से गुजरे, उस समय यहाँ इस तरह की कोई घटना नहीं घटी हुई थी। तो फोरेंसिक टीम द्वारा बताया जा रहा है कि ये घटना करीब, क्योंकि काफ़ी कुछ सामान इस व्यक्ति के पास से मिला है, कुछ क्लू मिले हैं यहाँ इस मौत के, जैसे कि यहाँ फोरेंसिक टीम के जो लगे हुए हैं डॉक्टर साहब, इन्होंने बताया और यहाँ से छानबीन भी की जा रही है, सभी चीज़ों को संजोए रखा जा रहा है, एक एक चीज़ को। यहाँ से इस व्यक्ति के पास बताया गया है कि एक बड़ा एंड्रॉयड फ़ोन और फ़ोन का चार्जर भी, फ़ोन पूरी तरह से जल चुका है और जो चार्जर है वो भी आधा जला हुआ है। उसके बाद एक घड़ी भी हाथ की इस व्यक्ति के पास मिली है, जो शायद कपड़े जलने के बाद, क्योंकि घड़ी टूटी हुई है शायद, और लग रहा है कि उसकी जेब में शायद ये घड़ी थी, तो एक घड़ी मिली है। एक किसी बड़े ताले की चाबी भी यहाँ मिली है। फोरेंसिक टीम देखी बारीकी से एक एक चीज़ों को ढूंढ ढूंढ के एक एक क्लू को निकाल रही है और पूरा प्रयास यहाँ हत्यारों तक पहुँचने का किया जा रहा है पुलिस प्रशासन टीम द्वारा, फोरेंसिक टीम द्वारा। सीआईए टीम भी यहाँ बनी हुई हमारे साथ, एसएचओ साहब और एसपी साहब भी, उसके बाद डीएसपी साहब भी यहाँ लगे, सीसीटीवी कैमरों की फुटेज भी खंगाल रहे हैं और जितना भी यहाँ से कुछ क्लू मिलता है, कोई भी जानकारी मिलती है, उसको देखने में पूरी टीम जी जान से लगी हुई है। हाव भाव से लग रहा है कि ये देखिए एसपी साहब सामने खड़े हैं और खुद स्वयं यहाँ खड़े होकर एक एक चीज़ को बारीकी से छानबीन करवाई जा रही है और मामले की गहराई तक पहुँचने का पूरा प्रयास यहाँ पे प्रशासन द्वारा किया जा रहा है। तो सारे सीसीटीवी कैमरे भी खंगाले गए हैं और आसपास के लोगों से जानकारियाँ भी ली जा रही हैं। काफ़ी लोगों से इस तरह से पूछा भी गया है कि क्या कोई इस तरह का व्यक्ति यहाँ से कोई गुम हो या इस व्यक्ति के बारे में कुछ जान पहचान हो। इस व्यक्ति के पास से मैं बता रहा था आपको कि एक मोबाइल चार्जर, घड़ी, एक बड़े ताले की चाबी और काफ़ी कुछ और छोटी छोटी चीज़ें, जैसे कि अंदेशा मिला है कि यहाँ एक बेल्ट का लॉक भी है, जिससे ये मालूम होता है कि व्यक्ति पैंट और उसके साथ बेल्ट भी लगाए हुए था। एक टी शर्ट बताई गई है। शुरू में जब सामने आया तो फोरेंसिक टीम द्वारा बताया गया कि नीले कलर का जो सूट की तरह एक कपड़ा मिला जिससे अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि शायद यह व्यक्ति नीले रंग का ट्रैक सूट पहने हुए होगा, लेकिन बाद में जब इस बॉडी को पलटा गया और वो कपड़ा पूरा निकाला गया तो वो लगा कि जिस तरह से कोई प्लास्टिक का बड़ा कपड़ा जिसमें इस बॉडी को डाल के ला जाया गया हो, इस तरह का अंदाज़ा फोरेंसिक टीम द्वारा यहाँ पे बताया जा रहा है। क्योंकि वो कपड़ा जो पहले ट्रैक सूट की नज़र से देखा जा रहा था वो काफ़ी बड़ी साइज़ में और जिस तरह के टाके लगे होते हैं, एक पल्लड़ जिस तरह होता है उसमें इस तरह के टाके उसमें बाद में बारीकी से देखा गया तो मिले। तो अंदाज़ा ये लग रहा है कि यह कोई बड़ा कपड़ा जिस तरह तिरपाल जैसा होता है वो लेकर उसमें इसको बॉडी को लपेटा गया। जो बॉडी इसके सर को भी शायद ढका गया है, क्योंकि ये फोरेंसिक टीम डॉक्टर द्वारा जब इसके सर से वो पन्नी हटाई गई तो लगा कि वो जो पलट टाइप का कपड़ा था वो इसके सर पे चिपा हुआ था। और यहाँ देखिए किस तरह से एसपी साहब, डीएसपी साहब, एसएचओ साहब सभी ग्लव्स पहनकर खुद स्वयं एक एक चीज़ की छानबीन कर रहे हैं फोरेंसिक टीम के साथ लगकर, और बहुत ही बारीकी से हर चीज़ की छानबीन हर एंगल से इस मर्डर को देखा जा रहा है। ये देखिए हर एक बारीक बारीक चीज़ें किस केमिकल से यहाँ फोरेंसिक टीम द्वारा बताया जा रहा है कि शायद केरोसिन का इस्तेमाल यहाँ पे हुआ है, जो पाँच लीटर या उससे अबाउ की क्वांटिटी का अंदाज़ा लगाया जा रहा है। और इस व्यक्ति का हम बॉडी दिखा नहीं सकते, लेकिन यहाँ बताया जा रहा है कि इसका और नीचे का जो धड़ है, धड़ से नीचे नीचे का शरीर पैरों से थोड़ा ऊपर तक का, विशेषकर जो इसकी प्राइवेट पार्ट है वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा केरोसिन या जो भी केमिकल डला है उससे इसके शरीर को जलाया गया है। ऊपर की बॉडी कुछ हद तक सेफ है जो जली नहीं है, और नीचे का हिस्सा पूरा बिल्कुल जल चुका है, ख़त्म हो चुका है। तो देखिए हर एंगल से पुलिस प्रशासन इस मामले को खंगालने में लगा हुआ है और हर भरसक कोशिश यहाँ पे की जा रही है कि जल्दी से जल्दी आरोपियों को पकड़ा जाए और इस केस का खुलासा हो कि कौन ये व्यक्ति है, कहाँ का ये व्यक्ति है। तो एक हमारी वीडियो के माध्यम से हम आप सभी दर्शकों से एक रिक्वेस्ट करते हैं, क्योंकि मैं किसी हर वीडियो के बारे में आपको शेयर करने के लिए या लाइक करने के लिए नहीं बोलता, और इस वीडियो को भी मैं लाइक करने के लिए नहीं बोलूँगा, लेकिन इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें एक इंसानियत के नाते, क्योंकि जितनी ये वीडियो शेयर होगी उससे जल्दी ही गुनहगारों तक भी पहुंचा जाएगा और जो ये व्यक्ति मरा है इसके बारे में भी पता चल पाएगा। क्योंकि किसी के घर से जब ये इस तरह का व्यक्ति गायब हुआ है एक दिन से, तो वो भी उसे कहीं ना कहीं ढूंढने में लगे होंगे। तो अगर ये वीडियो ज़्यादा फैलेगी तो उस परिवार तक, ये देखिए मोबाइल का चार्जर दिखाया जा रहा है, जो चार्जर था और उस पर कुछ पन्नी वन्नियाँ जिनको सुरक्षित रखा जा रहा है फोरेंसिक टीम द्वारा, जिनको लैब में ले जाकर हर तरीके से इनकी जांच होगी। तो इस वीडियो को शेयर करने का एक यही मात्र एक लक्ष्य है कि जल्दी से जल्दी ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर हो और जो भी ये व्यक्ति है उनके परिवार वालों तक ये बात पहुँचे और कहीं ना कहीं से इस तरह की कोई खबर मिले कि कोई गुम हुआ व्यक्ति हो तो वो सामने आए और इस मामले का खुलासा होने में भी मदद करे और उनके परिवार को ये बॉडी भी मिल जाए। तो इस वीडियो को जो भी साथी देख रहे हैं जितनी हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ये एक सामाजिक काम है, आप सभी का सहयोग रहेगा इसमें तो इस डैड बॉडी के परिवार को ये डैड बॉडी भी मिल जाएगी और हत्यारों तक भी पुलिस प्रशासन जल्दी पहुंच पाएगा। जिस तरह यहाँ के आसपास के लोगों के द्वारा जो हेल्प की जा रही है पुलिस प्रशासन की, इसी तरह सभी आमजन का ये कर्तव्य बनता है कि इस वीडियो को शेयर करें और अपनी भागीदारी इस मुहिम में निभाएं और इस मामले को जल्दी से जल्दी सुलझाने में पुलिस प्रशासन का सहयोग करें। यहाँ जब हम आए तो पुलिस प्रशासन पूरी जोर शोर से यहाँ लगा हुआ था। उसके बाद फोरेंसिक टीम यहाँ आई और काफ़ी समय से करीब आधे घंटे से फोरेंसिक टीम एक एक बारीक से बारीक चीज़ को छानबीन करके हर चीज़ को डिटेल से एसपी साहब, डीएसपी साहब भी देख रहे हैं, हर चीज़ को हर एंगल से बारीकी से देखा जा रहा है। और फिर फोरेंसिक टीम के जो अधिकारी हैं वो भी बहुत जी जान से यहाँ लगे हुए हैं इस मामले की गंभीरता को लेकर के। लेकिन ये हमारे क्षेत्र में इस तरह की घटना एक बहुत ही अप्रिय घटना है, बहुत ही बड़ी और दुखद घटना है कि हमारे इस शांतिप्रिय क्षेत्र में इस तरह की घटना कैसे घटी। हालांकि अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि व्यक्ति शायद कहीं बाहर का हो सकता है, लेकिन हमारे क्षेत्र में इस बॉडी को डाला गया तो कहीं ना कहीं हमारे क्षेत्र पे भी इस तरह से अंकुश एक दाग सा एक लगता है कि यहाँ इस क्षेत्र में इस तरह की घटनाएं होती हैं। तो ऐसा ना हो, इसके लिए जो भी अपने बचाव कार्य हैं, सुरक्षित रहने के जो कार्य हैं वो आपस में करने चाहिए। इस तरह की कोई अगर खबर आपको कहीं कोई अंदेशा, कहीं किसी पर किसी तरह का शक हो तो पुलिस प्रशासन को जल्दी से जल्दी आमजन से निवेदन है कि वो पुलिस प्रशासन को अवगत कराएं। और आज ये घटना है जो बहुत ही अप्रिय घटना है और पूरे क्षेत्र में एक तरह से हलचल सी मची हुई है, हड़कंप सा मचा हुआ है, लोगों में एक दहशत का भी माहौल बना हुआ है कि दिन दहाड़े इस तरह से कोई किसी व्यक्ति को कैसे कर सकता है। क्योंकि कुछ दिन पहले ही एक खबर आपने देखी होगी, हमारे चैनल पर भी वीडियो आई थी वो Rewari Hulchul पर कि बुडोली और मूंदी गांव के बीच में एक इसी तरह के 25 से 30 वर्ष के बीच की उम्र के एक व्यक्ति को गला रेत कर हत्या कर दी गई थी और रोड के किनारे एक झाड़ियों के पीछे डाल दिया गया था, जो बहुत ही अप्रिय घटना थी। और इसी तरह की ये घटना, उससे भी खौफनाक घटना आज ये एक और सामने आई हमारे क्षेत्र में, जो बहुत ही हमारे क्षेत्र के लिए एक बहुत दुखद बात है। ये देखिए एक एक चीज़ को यहाँ पे रखा जा रहा है लैब में ले जाने के लिए फोरेंसिक टीम द्वारा। एसपी साहब भी मामले को गंभीरता से लेकर यहाँ लगे हुए हैं। चारों तरफ एसएचओ साहब और डीएसपी पवन कुमार जी द्वारा यहाँ प्रयास किए जा रहे हैं आरोपियों तक पहुँचने के लिए। आसपास के सीसीटीवी कैमरे खंगाले जा रहे हैं, लोगों से जानकारियाँ भी ली जा रही हैं और इस बॉडी से जितनी भी जानकारी मिल सके वो हासिल कर रहे हैं फोरेंसिक टीम के साथ हमारा पुलिस प्रशासन मिलकर। और हमारे क्षेत्र के आमजन भी इसमें अपना जो सहयोग है वो दे रहे हैं, पुलिस प्रशासन को जो सपोर्ट है वो कर रहे हैं। तो देखिए कितनी एक खौफनाक घटना हमारे क्षेत्र में, जो बहुत ही एक गलत घटना है। इस तरह एक आदमी को मार देना और जलाकर इस तरह से रास्ते में फेंक जाना, एक इंसानियत नाम की चीज़ जहाँ ख़त्म होती दिखाई दे रही है। एक इंसान की जान की वैल्यू यहाँ एक कीड़े मकोड़े की तरह देखी जा रही है कि किसी भी व्यक्ति को कभी भी इस तरह से मार दिया जाता है। तो क्यों ऐसी घटनाएं आम होती जा रही हैं? पुलिस प्रशासन भी इस पर अंकुश लगाने के शायद पूरे प्रयास करेगा और क्षेत्र में एक जल्दी से जल्दी इन आरोपियों को पकड़कर इस मामले को संज्ञान में लेकर और इन आरोपियों को पकड़कर एक एग्जाम्पल सेट करेगा कि इस तरह के अगर जघन्य अपराध कोई करता है तो वो पुलिस से बच नहीं सकता। ये तो वो साफ है कि आरोपी ज़्यादा देर नहीं बच पाएंगे, क्योंकि पूरा ही स्टाफ जी जान से इस मामले को गंभीरता से लेकर इसकी छानबीन में लगा हुआ है और सच जल्दी ही सामने आएगा। डीएसपी साहब से भी हमारी बात हुई, उन्होंने भी यही बताया कि मामले को गंभीरता से लिया जा रहा है और आरोपी जल्दी ही पुलिस गिरफ्त में होंगे और जिसने भी ऐसा किया है उनको जो भी दंड है वो मिलेगा और अपराधियों को जल्दी ही पकड़ा जाएगा, ऐसा आश्वासन डीएसपी द्वारा दिया गया है। और यहाँ मौके पर ही एसपी साहब भी पहुँच चुके थे। तो मामले को काफ़ी गंभीरता से लिया जा रहा है क्योंकि ये शांति प्रिय एरिया है और यहाँ इस तरह की घटना आज तक नहीं घटी है कोई, वो बुडोली वाली घटना को छोड़कर। तो इस मामले को पुलिस जल्दी ही इन आरोपियों को काबू करेगी और आम जन को एक संदेश देगी सुरक्षा का, जो प्रशासन को लेकर सुरक्षा की बातें होती हैं, इस तरह का आश्वासन दिया गया है डीएसपी जी द्वारा। तो देखिए ये मामला आज लुहाना गांव का कितना खौफनाक ये मामला, हमने आपको ये पूरी वीडियो दिखाई। इससे पहले एक और वीडियो डाली थी, स्टार्टिंग की वीडियो, जिसमें बताया गया है कि किस तरह से लोगों को पता चला और कैसे कैसे खबर पुलिस द्वारा पहुंची और पुलिस किस तरह से आकर अपने इस काम में जुटी। और इसके बाद इसके एक और वीडियो आने वाली है, क्योंकि वीडियो के साथ बने रहें आप, जो भी जानकारी हमें मिलेगी इस वीडियो के माध्यम से, और हम यहाँ लगातार बने हुए हैं। यहाँ पे देखिए जो प्रेस से हैं, जो मीडिया कर्मचारी हैं, वो भी अपना पूरा सहयोग दे रहे हैं। सभी मीडिया कर्मी जो हमारे क्षेत्र के आसपास के क्षेत्र के हैं, वो सभी यहाँ जैसे ही खबर लगी पहुँच चुके हैं और मीडिया में इस न्यूज़ को फैलाने के लिए, ताकि जल्दी से जल्दी इस परिवार को इस जो डैड बॉडी है इसके बारे में पता लग पाए और आरोपी जल्दी से जल्दी पकड़े जाएं। इस प्रयास में पूरी मीडिया के साथी भी हमारे लगे हुए हैं, सारे साथी यहीं पे साथ बने हुए हैं और अपने अपने चैनल के माध्यम से, अपने अपने अखबार के माध्यम से इन खबरों को आम जन तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। तो यहाँ हर व्यक्ति अपनी अपनी जिम्मेवारी सही से अच्छे से निभा रहा है, इसलिए ही ये कहा जाता है कि आरोपी जल्दी ही पकड़े जाएंगे। जो भी आरोपी हो, चाहे कितनी भी उन्होंने चतुराई से इस जघन्य कार्य को अंजाम दिया हो, लेकिन कानून के हाथ इतने लंबे होते हैं कि अपराधी बच नहीं सकता। और ये तो मामला बहुत ही जल्दी ही सुलझने वाला है, क्योंकि हमारा रेवाड़ी पुलिस प्रशासन बहुत ही सतर्क और सक्रिय है और इस तरह के मामलों में बिल्कुल भी कोताही नहीं बरतता। तो जल्दी ही आरोपी पकड़े जाएंगे और आपके सामने उनके चेहरे भी दिखाएंगे कि किस तरह और क्या कारण था और क्यों इस व्यक्ति को मारा, ये व्यक्ति कहाँ का था, कैसे मारा और क्यों मारा। जल्दी ही आपको अगले वीडियो में भी ये खबर मिलने वाली है। हम प्रशासन के साथ बने हुए हैं, जो भी खबर हमारे पास आती रहेगी वो हम आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचाने का काम करेंगे। आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा ले, ताकि इस खबर के बारे में भी और जो भी अपने आसपास की खबरें हैं उनका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। हमारे क्षेत्र की कोई भी खबर आपके पास सबसे पहले पहुंचे, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें। और मेरी बार बार आपसे रिक्वेस्ट है कि आपके आसपास इस तरह की कोई भी अच्छी या बुरी घटना हो तो उसकी खबर हमें अवश्य दें, ताकि हम आपका सहयोग कर सकें, आपकी सपोर्ट कर सकें और हमारे समाज को एक हमारी तरफ से एक सपोर्ट मिल सके। तो जो भी आपके पास जैसी भी कोई खबर हो तो तुरंत हमारे नंबर आपको वीडियो में सामने दिखाई दे रहे हैं, कभी भी कोई भी कॉल करो, हम तुरंत तत्परता से आपके सामने हाजिर होंगे और आपकी समस्या या जो भी न्यूज़ है उसको मीडिया में दिखाने का काम करेंगे। पीछे भी हमारा पूरा प्रयास रहा है कि आप तक सच और बेबाक खबरें समय समय पर मिलती रहें और आगे भी यही प्रयास रहेगा। आप लोगों की सपोर्ट सिर्फ इतनी चाहिए कि आपके पास जैसे ही कोई खबर इस तरह की या कोई भी किसी प्रकार की खबर लगती है तो हमें सूचना ज़रूर दें। और ज़रूरी नहीं कि कोई इसी तरह की खबर हो, क्योंकि हम भी नहीं चाहते कि इस तरह की घटना कोई और घटे और इस तरह के मामले सामने आए। तो हमारे क्षेत्र में कोई अच्छी खबरें हैं, कोई मोटिवेशन की खबरें हैं, कोई बच्चा कहीं ना कहीं किसी क्षेत्र में एक अव्वल दर्जे से कहीं ना कहीं अपनी निपुणता दिखाता है तो उनके बारे में बताएं, चाहे वो खेल का वर्ग हो, चाहे चाहे कोई पढ़ाई का वर्ग हो, किसी भी क्षेत्र में कोई भी प्रिय घटना जो हम दिखाएं मीडिया में, जिससे कि बच्चों को मोटिवेशन मिले, समाज को मोटिवेशन मिले, या कोई भी उत्कृष्ट कार्य कोई व्यक्ति हमारे समाज में करता है, चाहे कोई भी सामाजिक काम इस तरह का करता है, तो वो खबर हमें ज़रूर दें, हम उसको मीडिया में दिखाएंगे। और आपको बता दें कि हमारी जो भी खबरें होती हैं, सामाजिक तौर पे खबरें, एक समाज हित में खबरें होती हैं, उनका कोई चार्ज नहीं लिया जाता, फ्री ऑफ कॉस्ट सेवा हम दे रहे हैं। तो आप कोई भी खबर देने से ना चूकें, तुरंत हमारे पास कॉल करें और जो भी खबर है वो मीडिया में पहुंचाएं और अपने समाज में अपना योगदान दें और हम भी अपना योगदान देने के लिए तत्पर रहेंगे। ये फोरेंसिक टीम लगी हुई है, एसएचओ साहब भी लगे हुए हैं, डीएसपी पवन कुमार जी भी खड़े हैं, एसपी साहब भी यहीं लगे हुए हैं। ये डॉक्टर साहब एक एक चीज़ को देखिए किस तरह से बारीकी से ले ले करके लैब के लिए ले जाया जा रहा है। बॉडी के लिए गाड़ी मंगा ली गई है, इसके बाद इसको लैब में ले जाया जाएगा और वहाँ बारीकी से जानकारियाँ ली जाएंगी कि कौन व्यक्ति है, कहाँ से, जल्दी इसकी खबरें भी लग पाएंगे, क्योंकि इसके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन था, शायद उनसे भी कुछ पता लग पाए, क्योंकि फ़ोन तो शायद जल चुका है, लेकिन सिम वगैरह या कोई ना कोई इसमें फ़ोन में अगर कुछ मिलता है तो उससे भी जानकारी लेने की कोशिश करेगी। ये फोरेंसिक टीम भी यहाँ पे लगी हुई है और देखिए किस तरह से निसंकोच और पुलिस प्रशासन भी जहाँ जो इनका काम नहीं होता वो भी यहाँ पे कर रहे हैं। और पुलिस प्रशासन की यहाँ जितनी तारीफ़ की जाए वो कम है, क्योंकि हमारा पुलिस प्रशासन इस तरह के मामलों में बिल्कुल भी कोताही नहीं बरतता। यहाँ तुरंत मौके पर 112, तुरंत उसके बाद एसएचओ।